Class six English grammar worksheet number 15 conjunctions. तो कंजंक्शंस आप पहले से पढ़ते आ रहे हो। Conjunctions are words which join two words, two phrases और टू क्लॉजेस। तो ये शब्द होते हैं जो जोड़ने का काम करते हैं। दो शब्दों को जोड़ते हैं, दो क्लॉजेस को, दो फ्रेजेस को जोड़ते हैं, दो सेंटेंस को भी जोड़ते हैं। तो पहला वाला वर्कशीट जो है, वर्कशीट 15 बहुत इजी है। Underline the conjunctions in the following sentences. आपको कंजंक्शंस अंडरलाइन करने तो तो मैं तीन आपका डिस्कस करूँगा। नंबर वन देखो, since I couldn't go swimming I watched a movie. Since आपका इसमें कंजंक्शन है। नंबर फाइव देखो, it will rain as it looks very cloudy today. As, as यहां कंजंक्शन है। ध्यान रखना, गलती से वर्ब को अंडरलाइन मत कर देना। वर्ब यानी जिससे कोई काम होना बुझाता है, वर्ब आपका कंजंक्शन नहीं होता, verb is verb. Number 11 देखो, he warned me not to eat that but I did not listen. But तो छोटे क्लास में आपने करा होगा एंड और बट, ये तीन छोटे क्लास में होते कंजंक्शंस, एंड और बट। उसके बाद आपका दैट आता है, एज आता है, सिंस आता है, ठीक है ना, और, और तो है ही आपका, ठीक है ना। तो ये कुछ बेसिक्स हैं, तो इसको आप किताब में ही अच्छे से अंडरलाइन करके पिक्चर भेजना। और जो अगला एक्सरसाइज है, एक्सरसाइज नंबर 16, इसको भी अगर आपने किताब में नहीं, किताब में नहीं किया होगा शायद से आपने, तो इसको भी आप किताब में करके करना। तो यहाँ आपके चार ऑप्शंस दे रखे हैं, आपको थोड़ा मतलब अच्छे से समझना है, जो ठीक बैठेगा उसको आपको टिक करना है। डैश में कुछ मत लिखना, खाली टिक करना आप। पहला वाला डिस्कस करते हैं, you can come with me dash you don't say anything. You can come with me as long as you don't say anything. तुम मेरे साथ आ सकते हो जब तक कि तुम, तुम कुछ बोलते नहीं हो। एक और देख लेते हैं, you look dash you haven't eaten for a week. You look as if, as if यानी जैसे कि, तुम्हें, तुम्हें देख के ऐसा लगता है जैसे कि तुमने एक हफ्ते से खाया नहीं है कुछ। थोड़ा मतलब समझ के इसको अच्छे से करोगे आप तो गलतियां आपकी बहुत कम होंगी। तो 15 और 16 ये आपका होमवर्क है, बहुत सावधानी के साथ आपको करना है, टाइम पे आपको काम भेजना है।